हेलो प्रेंड्स असलाओं मेरा नाम है अजी मेवाथ और आप देख रहे हैं अकाउंट्स इंफॉर्मिशन तो फ्रेंड्स आज का मेरा टोबी के लिके हैं आपके कोई बूक के इंदर किस तरह से डिस्काउंट आइटम को एड़ कर सकते हैं तो फ्रेंड्स डिस्काउंट आइटम काम क्या करता है तो फ्रेंड्स अभी तक हमने जितने भी आइटम्स अब डिस्कास करें तो उन तमाम आइटम्स को तो उन तमाम आइटम्स का इफेक्ट्स हमारी अकाउंट्स पर पड़ता है तो चाहे वो सर्विस हो चाहे इन्वेंट आइटम, नौन इन्वेंटि आइटम, सर्विस आइटम या गुरूप आइटम जो भी आइटम हो उन तमाम चीजों का इफेक्ट्स हमारी की बूक अंदर पड़ता है और उन तमाम चीजों को रिकोर्ड्स करना भी लाजमी होता है और इसी तरह से हमारा जो डिसकाउंट आइ दूनिये निया कि रिकेंट यह फिसके बाद वह सारी एजसिस देंगे असल खिमत पर लेकिन अगर आप इसकाउंट आइटम एट कर रहें तो आपको मालूप होना चाहिए कि इसका असर आपकी अकॉंट्स पर क्या होगा और भी अपको अपनी जो डिपार्टमेंट है उसे से भी आपको help देनी चाहिए तो friends discount की two types होती है हिस्टलल्च डशकती है झाल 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 तो फ्रेंट्स इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आपनी क्विक बुक के अंदर किस तरह से डिस्काउंट टाइप को एड कर सकते हैं तो आपको सबसे पहले अपनी कविक बुक उपन करनी है। हॉमपेज के उपर जाना है और सबसे पहले जाना है अपनी लिस्ट के अंदर है जो आपके मेनिव बार के अंदर होती है। discount, select करना है, select करने के बाद, इसके अंदर जो आप लिखेंगे, वो item name, वो होगा हमारा discount, और आप particular product, date, particular is the knob, यानि के तो जिस से आप दर्वाजा खोलते हैं, इसको knob केते हैं, तो इसमें आप लिख देंगे, discount in, discount on handle, तो discount on handle, इसके अंदर आ गया, तो जब आप इसके अंदर अपनी rate डालेंगे, तो आपको इसमें देखना है कि यह आपकी amount है, या discount, क्योंकि ज़र amount और discount का option लिखावा है, तो आपको देखना है कि amount है या discount है, तो आप इसके डालेंगे 50, और अगर यह आपकी percentage है, फीसद, तो आप इसके अंदर अपना, यह sign डालेंगे, तो यह हमारा taxable के लाता है, लेकिन फिल्हाल में इसको भी non taxable sell कर दाऊं, तो non taxable कर दिया, तो amounts को किस चीज़ के अंदर आपको save करना है, तो फिल्हाल में इसको construction income, फिल्हाल, यानि कि अभी कर रहा हूँ, मैं आपको खाली दिखाने के लिए, तो मैंने कर दिया इसको, तो फिर आप करेंगे ok, ok करने के बाद आप देखेंगे इसकी discount on handle, तो फिर आप इसकी description भी डाल दें, वह में डालता हूँ, इसकी discount on handle, तो description डालने के बाद आप इसको open कर दें, ok कर दें, तो आप देखेंगे इसका name, भी आगया, discount on handle, और description भी इसकी discount on handle आ गई, तो यह जो हमारी type के लाईगे, के लाईगे हमारी discount, तो इसके बाद आपको जाना अपने homepage के उपर, homepage के उपर जाने के बाद आपको अपनी create invoice के उपर जाना है, तो जैसे आप create invoice के उपर आप जाने तो आपको अपना कोई customer select करना है, तो आपको इसके अंदर अपना item select करना है, कोई भी अपना item select करना है, मैंने cost bidding और cost sale यह इसके अंदर डाल ली, तो मैंने bidding के जो rate है वो 800 डाल ली है, और इसके rate जो है मैंने 850 डाल ली, तो इसकी quantity जो है मैं इसकी 50 डालता हूं और bidding sale की 30, तो आप इसको कहीं भी बाहर click करेंगे या enter करेंगे तो आपकी तमाम amounts जो है, वो इस column के अंदर आ जाईगी, तो इसके अबाद आप इसके अंदर add करेंगे अपना discount जो मैंने भी discount on handle लिया था, discount on handle, तो जैसी मैंने इसके उपर click किया है तो 50% ये कड़ गया है इसके अंदर से, यानि के less हो गया, discount हो गया है इसके अंदर से, तो इन तमाम चीजों का जो total है वो इसके अंदर आ गया, तो friends ये जो amount है हमारा 42,500 और 24,000 तो इसका total अगर आप देखेंगे तो 66,500, ये आपका total amount बनता है लेकिन discount डालने के बाद आपका 12,000 रुपय आपका less हो गया इसके अंदर से, तो फिर आपकी जो total amount बनाए वो है 54,500 तो ये आपका balance due हो जाएगा, तो आप इसके कर देए save and close, ओुम और ici ऌपका 14,500, तो 6,500, तो 16,500 तो 16,500, तो 16,500, तो 16,500, तो 16,600, तो 16,500, तो 16,500, तो 16,1 26,500, क् Boulevard In effect, what we can do is, we can create number of discount that we offered to a client's keep in our depository and as in when required, we can utilize to discount to provide a discount to a customer or client, यह वो discount है, जिसकी planning, sales department एक साल पहले कर चुका होता है, और वो जब इनको इन्वोप यह जब इनको चलाने का वक्त आता है, तो यह department, account department को बता जाता है कि हमने मुख्तली चीजों पर यह यह discount offer करने हैं, तो friends, जैसा कि मैं आप बताया कि हम हर किसम की discount अपने पास रख सकते हैं, तो इसको हम sales team के साथ, यानि कि जो हमारी invoice का system चला रहे होते हैं, उन्हें बताना बहुत लाजमी होता है, on as and when required, और जहां जहां यह invoke हो रहा है हमें उससे discount लेते चले जाने हैं, लेकिन जब campaign शुरू होगी तो marketing team हमें बता देगी कि आपने कितने हफते, इतने महीने या कितने अर्से तक चलानी है, तो इन दिनों हमारी जीतनी भी बनेंगी और हमारी area's में फूरा उत्रेंगी तो पूम तमाम को discount हम देते चले हैं, तो friends, इस वीडियो में आप बताया है कि आप कि इस तरह से फिल्ट केंड़ discount कर सकते हैं, तो friends, अगर आपको इसमें गवीबात पुछ नहीं है या आपको गवीबात फिल्ट में नहीं आ रही है, तो आपको इसे कमेंट से में लाद में पूछाएं, और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए, तो आप लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करना न बोले, तो friends, मिलते आपको इसमें वीडियों सब जब तक इन इडिए अलाउंस झाल झाल झाल